चलिए आपके लिए एक कविता पढ़ती हूँ। मैं तो भूल ही गई थी कि कविता मैंने कभी लिखी थी। इनफैक्ट दो कविताएँ लिखी थी हिंदी में कुछ साल पहले, कुछ क्या काफ़ी साल हो गए। और एक कविता तो मुझे मिल गई है, एक मैगज़ीन में पब्लिश हुई थी, तो मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। दरअसल मुझे उस वक्त भी लगता था कि स्त्रियाँ, महिलाएँ भी तो इंसान हैं, ये सवाल मेरे जहन में उठते रहते थे तब भी। तो ये मैंने कविता लिखी थी तब। ये कोई चौबीस साल पुरानी कविता है, ये नाइनटीन नाइन्टी में पब्लिश हुई थी। ये अगर आप देख सकते हैं तो इसकी जो नीचे की कुछ लाइंस थी वो भाई ने, संजय भाई, संजय ग्रोवर भाई ने कुछ मरम्मत की थी, उनकी थोड़ी ठीक की थी। याद नहीं है कि क्या क्या उसमें उन्होंने तब्दीली की थी, लेकिन थोड़ा बहुत उसमें उसमें मॉडिफिकेशन किया था। तो सुनाती हूँ आपको, जिसका ये है टाइटल है, थोड़ी मैल उधर भी तो हो, थोड़ी मैल उधर भी तो हो। तो रोज़ का नियम ही समझिए, रोज़ का नियम ही समझिए, हाथ पैर मुँह सब साफ करके नहाती हूँ लगभग रोज़ ही। रोज़ का नियम ही समझिए, हाथ पैर मुँह सब साफ करके नहाती हूँ लगभग रोज़ ही, जैसे और सब करते हैं वैसे ही। और ब्रश कम से कम दो बार दिन में करती हूँ। कुछ दिन से दिमाग में ये बात उठने लगी है, कुछ दिन से दिमाग में ये बात उठने लगी है कि इन सबको साफ करने के दरमियाँ मेरे दिमाग की मैल भी, कि इनको साफ करने के दरमियाँ मेरे दिमाग की मैल भी दूसरों की दृष्टि से खुद ब खुद साफ क्यों नहीं हो जाती। ब्रश तो कोई ऐसा आता नहीं। मैल अपने तरीके से सोचने की, खुद को सच, सॉरी, मैल अपने तरीके से सोचने की, खुद को सचमुच इंसान होने और बनाने के हक के लिए लड़ने की, यह मैल खतरनाक है। अगर ऐसे ही जमती रही तो विस्फोट की संभावना है।